नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल हिंदी खबर, आपके साथ मैं अतुल अग्रवाल हूं। इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस के सहारनपुर से सांसद imran masood मौजूद हैं। आप बहुत लोकप्रिय नेताओं में से एक हैं, पूर्व विधायक हैं, ज़मीनी स्तर की की भी जो है नेतागिरी की है आपने, आप नगर पालिका के अध्यक्ष भी रहे हैं और हिंदू हो चाहे मुसलमान, दोनों के बीच में आपकी जो जो पॉपुलैरिटी है वो बराबर से है। imran masood साहब, हिंदी खबर पे स्वागत करता हूं मैं आपका।
जी नमस्कार, शुक्रिया।
जी, आ, क्या चल रहा है आजकल? अब कहते हैं ना कि भाई देश में आजकल चुनाव है, क्या इसीलिए सांप्रदायिक तनाव है? चाहे बहराइच हो चाहे बाराबंकी हो, अलग अलग जगहों पे लगातार मारो काटो की चीजें आ रही हैं, इसको देखकर मन में क्या विचार आता है?
बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है कि हम इतने साल के बाद भी आपस में नफरत फैला करके राजनीति करने की कोशिश करते।
हम्म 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 हम्म
आप मुद्दों की बात करिए, विकास की बात करिए, आप धर्म के नाम के ऊपर लोगों को नफरत बांटने का काम क्यों कर रहे हो?
हम्म हम्म हम्म
और नफरत बांट करके नतीजा क्या आ रहा है? जिसका 22 साल का लड़का चला गया, उसके दिल से पूछिए कि उसके दिल पर क्या गुजर रही होगी।
हम्म हम्म
जिनके घर जला करके खाक कर दिए गए, जिनकी दुकानें जला करके खाक कर दी गई, उनका कारोबार तबाह और बर्बाद हो गया, उनके मन से पूछिए कि उनके मन में क्या गुजर रहा होगा।
हम्म हम्म हम्म
तो ये बहुत दुखद है, बहुत ही ज़्यादा दुखद है।
हम्म आप इसके पीछे वजह क्या मानते हैं?
देखिए, वजह कोई भी हो, बहुत मतलब मुझे बहुत तकलीफ हुई। हम लोग ये नफ़रत के नाम के ऊपर इस तरह से लड़ने का काम कर रहे हैं।
हम्म
वजह की तो बहुत सारी सूरतें हैं कि वजह क्या है, क्योंकि मैं कहूँगा तो फिर चर्चा बहुत दूर तक जाएगी, इसलिए उन वजहों को छोड़ दीजिए।
हम्म
लेकिन बहरहाल बहुत दुखद है और सबसे पहले ये कंट्रोल होना चाहिए।
हम्म नहीं, लेकिन यहाँ पर तो लगातार आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं। अब जिस तरह से रामगोपाल मिश्रा की हत्या की गई, उसके शरीर में 24 गोलियां मारी गई और वो गोलियां जिस तरीके से मारी गई वो बताया जा रहा है उसके हाथ के नाखून उखाड़ दिए गए और कहा जा रहा है कि साहब ये जो है मजहबी हिंसा है और मुस्लिम पक्ष की तरफ से गोलीबारी की गई, उसकी हत्या की गई।
देखिए, मैं मैं उस मैं उस सवाल के ऊपर जाना नहीं चाहता कि किस तरह से झंडा को गिराया गया, मैं उस सवाल पर नहीं जाना चाहता किस तरह से लाउड स्पीकर में क्या क्या बोला गया।
हम्म हम्म
ये नफरत की बातें नहीं होनी चाहिए।
हम्म
मैं ये जिसका बच्चा चला गया उसके मन, उसके मन की पीड़ा को, उसके दर्द को कोई वही महसूस कर सकता है जिसका चला गया।
जी नहीं, लेकिन इमरान भाई सवाल बड़ा ये है कि हम एक सीरीज देखते हैं, बहराइच अभी खत्म नहीं हुआ, बाराबंकी शुरू हो गया। हाँ, इसके बाद हम उसके पहले जाएं तो यति नरसिंहानंद की हम बात करें, वो डासना मंदिर के महामंडलेश्वर हैं, वो पैगंबर मोहम्मद साहब के लिए, कुरान के लिए उटपटांग बातें करते हैं। कभी यहाँ से देखा जाए तो यहाँ से वो थूक जिहाद और वो पेशाब जिहाद शुरू किया जा रहा।
देखिए,
ये मतलब देश में क्या हो रहा है हमको समझ नहीं आता इमरान भाई ये।
तोबा तोबा तोबा।
देखिए तो देखिए सब बकवास है ये।
हम्म।
बात मुद्दों की कीजिए, बात नौजवान के रोजगार की कीजिए, बात किसान की खुशहाली की कीजिए, बात व्यापारियों के उत्थान की कीजिए, बात इनके ऊपर होनी चाहिए, मुद्दे ये होने चाहिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये मुद्दे थोड़े ही हैं जिन मुद्दों के ऊपर बातें हो रही हैं, ये मुद्दे थोड़े ही हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम कोई पाषाण युग की तरफ थोड़ी जा रहे हैं, हमें आगे की तरफ बढ़ना है, हमें ऊपर आगे देखना चाहिए, हम पीछे की तरफ जा रहे हैं, कहाँ ले जाना चाहते हैं भाई?
हाँ। हम्म। नहीं तो जो जिम्मेदार फोर्सेज हैं, चाहे वो इधर हो चाहे वो उधर हो, चाहे हिंदुओं में हो चाहे मुसलमान में हो या किसी दूसरे कौम में हो, कौम के लोगों को चाहिए, इमरान भाई, कौम के पढ़े लिखे लोगों को चाहिए कि सामने आकर हम्म हम्म
हम दोनों दोनों को कंडम, हम देखिए, हम हम दोनों को कंडम नहीं, हम दोनों को कंडम करेंगे। सामने आके ही तो बोल रहा हूं साहब, हम दोनों लोगों को कंडम करते हैं और सख्त कंडम करते हैं, सख्ती के साथ।
हाँ हाँ हम्म हम्म
सांप्रदायिकता की कोई गुंजाइश देश के अंदर नहीं होनी चाहिए। ये देश जितना मेरे हिंदू भाई का है उतना ही मेरे मुसलमान भाई का है।
हम्म
ये देश हमारा है और इस देश के अंदर नफरत से नहीं चलेगा काम, देश के अंदर मोहब्बत से चलेगा काम।
हम्म हम्म हम्म
मोहब्बत की बात होनी चाहिए, देश के अंदर नफरत फैलाने वालों के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए।
हम्म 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 जी। और जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, सोशल मीडिया पे अब लोग लिखना शुरू कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि ये तो वही imran masood है ना अग्रवाल साहब, इनसे पूछिए कि जिन्होंने वो बोटी बोटी काट डालूंगा वाला बयान दिया था। अब ये लोग लिख रहे हैं, बताइए, यही तो सवाल है।
अरे अब अब एक बात सुनिए ना, जिनको नफरत फैलानी उनको नफरत ही की बात समझ में आती है। अरे कोई सीधे रास्ते की सद सदबुद्धि की भी बात कर लो, सीधे रास्ते की बात कर लो।
हम्म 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 हम्म
बहुत हो गया ये ये तमाशा। देश के अंदर इन बच्चों को इन बच्चों को बर्बादी की तरफ मत लेके जाओ।
हम्म हम्म हम्म
नेताओं के बच्चे बड़े बड़े स्कूलों में पढ़ते हैं, लंदन और अमेरिका और वहां से डिग्री लेकर के आते हैं। तो आम आदमियों आम आदमियों के बच्चे कहीं नहीं, आम आदमियों के बच्चे ही लड़ने का काम करते हैं, वही मरने का काम करते हैं।
हम्म हम्म
किसी नेता का बच्चा लड़ने और मरने का काम नहीं कर रहा है। किन की बातों में आ रहे हो भाई, समझ जाओ।
हम्म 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 हम्म, ये सही बात है, बिल्कुल मैं आपसे सहमत हूं और आप जो कह रहे हैं उससे अपने आप को संबद्ध करता हूं, पूरी तरीके से आपसे सहमति जताता हूं कि वो कहते हैं ना कि हिंदू कहे मोहि राम प्यारा और तुरुक कहे रहमाना, हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुरुक कहे रहमाना, और दंगा भय मरे आमजन और नेता भरे खजाना।
आह क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात है।
हाँ हाँ
<laughs> तो मैं तो यही बात कह रहा हूं कि नेता का किसी का बच्चा कभी नहीं, नेता का किसी नेता के किसी बच्चे को कभी दंगे में मरते हुए देखा है?
यही चीजें हो रही हैं भाई साहब, यही हो रहा है। हम्म हाँ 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 सही बात है।
अपने बच्चे तो पढ़ाएंगे बड़े बड़े स्कूलों के अंदर और लोगों को लड़ा देंगे ले जा करके।
हाँ।
लोगों क्यों लड़ा रहे हैं भाई, मत लड़ाओ लोगों को।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, कुछ एक पढ़े लिखे लोगों के साथ मैं बैठता हूं, मैं बांदा का बुंदेलखंड का रहने वाला हूं, हमारे यहाँ आज भी रामा जी का इमाम बाड़ा चल है भाई साहब, कि जाने कितने दिनों से हम लोग वहां रामा जी के इमाम बाड़े में खेलते हैं, अलाव कूदते हैं, सब चीजें करते हैं।
अरे
मैं भी चार दिन पहले बांदा होकर आया और वहां पे लोगों से मैंने बातचीत की तो लोग क्या कह रहे हैं कि भाई साहब जो हालात आजकल बन रहे हैं ना, इजराइल और फलस्तीन में क्या क्या नंगाई और क्या मारकाट हो रही है जो हमारे हिंदुस्तान में कराएंगे ये लोग, दोनों पक्ष के लोग। सोचिए, दिल का दर्द देख रहे हैं किसी का।
बहुत खराब देखिए बहुत खराब हालात हो है ये ये बातें नहीं होनी चाहिए।
हम्म
हमने बार बार कहा कि बहुत मोहब्बत से ही चलेगी, देश मोहब्बत से चलेगा, नफरत से नहीं चलेगा।
हम्म
नफरत मत परोसो, नफरत मत परोसो।
हम्म
ये नफरत परोस परोस करके हम अगली नस्लों को तबाही की तरफ लेकर जा रहे हैं।
जी, अब देखिए, अब अब यही तो दिक्कत, देखिए दिक्कत क्या है इमरान भाई, लोग क्या ना, लोगों को मजा आता है।
शिक्षा की तरफ ध्यान दिया है, पढ़ाइए लोगों को।
अब लोग कह रहे हैं कि आपका एक और बयान लोगों ने जो है हमारे सोशल मीडिया पे डाल दिया और कह रहे हैं कि बीजेपी आ गई तो मेरा और तुम्हारा मुकम्मल इलाज होगा। ये imran masood ने कहा है, बोले पूछे ये क्यों कहा, यहां ज्ञान दे रहे हैं। ये देखिए, ये लोग लिख रहे हैं।
तो इलाज हो तो रहा है, तो तो इलाज हो, अरे भाई इलाज हो तो रहा है, सबका इलाज हो रहा है। ये नफरत फैल रही है, इलाज ही नहीं हो रहा क्या, और क्या हो रहा है देश में भाई
हम्म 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 हम्म
बताइए। नफरत फैल रही है, इस नफरत को रोकने की जिम्मेदारी सरकार की है किसी और की है? सबसे पहली जिम्मेदारी तो सरकार की है, इसको रोके।
हम्म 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 सरकार तो कहती है कि हमारे एडीजी लॉ एंड ऑर्डर तमंचा लेके दौड़ रहे हैं, अमिताभ यश तमंचा लेके दौड़ रहे हैं और कह रहे हैं कि दंगाइयों को मारो सालों को जो है, कह रहे हैं पुलिस अपना काम कर रही है भाई, बात देखिए आप।
क्यों फैल रही है नफरत? हमारे तो मुख्यमंत्री जी ने कहा, हमारे तो मुख्यमंत्री जी ने नहीं, नहीं हाँ, सारा जलाने के बाद वाह होश में आए तो सारा जब खाक हो गया तब आ रहे हैं, नेक्स्ट डे पहुंच रही है पुलिस वहां पर।
हम्म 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 हम्म
आप इतनी बड़ी घटना हो गई, इतनी बड़ी घटना के बाद कोई प्रिकॉशन आपने क्यों नहीं लिए साहब?
हम्म हम्म हम्म
और मुख्यमंत्री जी तो हमारे बहुत बार बार उनके दावे थे, मैं तो उन समझता हूं कि बहुत सख्त प्रशासक के रूप में उनकी पहचान है, तो दंगाइयों के ऊपर कड़ी कार्रवाई करके क्यों नहीं बिल्कुल एकदम कहा उनका दंगा मुक्त प्रदेश है, कहां रह गया दंगा मुक्त प्रदेश?
हम्म
नाक के नीचे दंगा हो गया।
हम्म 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 तो इसके लिए जिम्मेदार क्या पुलिस प्रशासन को मानते हैं आप?
और दंगाई कोई भी हो उसके ऊपर सख्त कार्रवाई करें, बिल्कुल सख्ती के साथ निपटे जी।
हम्म इसके लिए जिम्मेदार पुलिस प्रशासन को मानते हैं इमरान भाई?
मेरा कहना है दंगाइयों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें जी।
दंगे का जिम्मेदार किसे मानते हैं आप?
देखिए दंगे का जिम्मेदार कौन, किसको मान लें? अभी अभी तो किसी को भी जिम्मेदार मानने की और न मानने की जरूरत ही नहीं है।
हम्म
पहले दंगा शांत हो, पहले मोहब्बत की बात हो, नफरत खत्म होनी चाहिए भैया।
हम्म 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 पुलिस प्रशासन ने, इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट ने अपना काम ठीक से किया?
अगर किया होता तो ये सब कुछ क्यों होता? मैं डीजीपी विक्रम सिंह साहब थे, उनका सुन रहा था, आप सुन लीजिए उनके, हमारे जो डीजीपी हैं वो क्या बोल रहे थे।
हम्म हम्म
अगर सब काम किया होता तो ये सब कुछ होता ही ना।
हम्म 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 क्या ये दंगे इस तरह के होते हैं?
कैसे गोली मार दी गई उस लड़के के भाई, इतनी पुलिस फोर्स की।
नहीं, इस तरह के दंगे जो इमरान भाई होते हैं, क्या ये सत्ता के द्वारा प्रायोजित होते हैं? क्या जानबूझ के मशीनरी का इस्तेमाल किया जाता है, हिंदू मुसलमान किया जाता है?
ये ये देखिए ये देखिए ये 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 विषय ये विषय इस वक्त नहीं है।
हम्म
विषय इस वक्त यह है, सबसे पहले शांति बहाल हो जी।
हम्म हम्म अच्छा, ये बताइए, ये बताइए, अच्छा ए, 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 एक सेकेंड, उपचुनाव के बारे में बात कर लेते हैं।
ठीक है साहब, मुझे एक्चुअल जेपीसी में जाना है मुझे, मैं आपसे माफी चाहूंगा जी। जी
उपचुनाव की क्या तैयारियां हैं उत्तर प्रदेश में, जिसमें आप महत्वपूर्ण किरदार निभा रहे हैं?
जी।
देखिए, मैं तो लगा हूँ, अभी आ, आ, पार्टी नेतृत्व से बात करी है कि हम लोगों को क्या करना है, तो अब डिक्लेयर हुआ है, कल मीटिंग के बाद पता चलेगा कि किस तरह का दिशा निर्देश पार्टी देगी, उसी पे काम करेंगे।
हम्म गठबंधन हो रहा है समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी का?
ये सब निर्णय पार्टी का है। देखिए, मैं पार्टी से बंधा हुआ हूँ, ये निर्णय पार्टी का है, जो पार्टी मुझे दिशा निर्देश देगी मैं उसका पालन करूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद हिंदी खबर से बात करने के लिए imran masood भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हिंदी खबर पे खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा।
शुक्रिया।
नमस्कार।